नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। 24 के चुनाव की तैयारी में लग गई है congress पार्टी। congress में किए गए हैं कई बड़े फेरबदल, लिए गए कई अहम और बड़े फैसले। दिग्गज नेताओं की टीम मैदान में उतारी गई है। विस्तार से जानेंगे कि राहुल गांधी बड़े अंतर से जीत रहे चुनाव, पीएम पद की दौड़ में सबसे आगे निकले हैं राहुल गांधी। ताजा सर्वे के आंकड़ों ने सभी को चौंका दिया है। राज्यसभा की चार सीटों पर चुनाव की घोषणा, बीजेपी को इंडिया गठबंधन दे सकता है बड़ा झटका। जीत की तैयारी में लग गया इंडिया गठबंधन। वहीं दोस्तों यूपी की दो सीटों पर फिर से है यहाँ पे चुनाव और यहाँ पे इंडिया गठबंधन इस बार सीधे तौर पर बीजेपी को देता दिखेगा टक्कर। इंडिया गठबंधन काफी मजबूत हो गया है पहले से। दोस्तों इसी प्रकार की बड़ी खबरें आप तक पहुंचाएंगे। वहीं अगर आप मानते हैं कि 24 के आम चुनाव में इंडिया गठबंधन शानदार प्रदर्शन करेगा, जीतेगा, तो लाइक कीजिएगा वीडियो को। दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा बी सपोर्ट इंडिया। पहली खबर आ रही है, बड़ी खबर दोस्तों, लोकसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन का चेहरा कौन? सर्वे में नीतीश से आगे निकले हैं राहुल गांधी और सीएम केजरीवाल। इंडिया गठबंधन में प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार को लेकर लगातार उठापटक की स्थिति देखी जा रही है। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर congress पार्टी अपने संगठन में भी कई अहम बदलाव कर रही है। सबसे अहम बात है दोस्तों कि राहुल गांधी की लोकप्रियता इस कदर बढ़ी है कि सर्वे में चौंकाने वाले नतीजे आए हैं कि यहाँ पे सीएम नीतीश कुमार से भी आगे निकले हैं राहुल गांधी और नंबर दो पर इस समय सीएम केजरीवाल चल रहे हैं। वहीं दोस्तों congress में बड़ा फेरबदल, प्रियंका गांधी की जगह अविनाश पांडे को यूपी की कमान सौंपी गई है, तो छत्तीसगढ़ के प्रभारी बने हैं सचिन पायलट। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर congress पार्टी ने अपने संगठन में बड़ा बदलाव किया है। उत्तर प्रदेश का प्रभार संभाल रही प्रियंका गांधी की जगह अब congress नेता अविनाश पांडे को यहां पे आगे लाया गया है। लोकसभा चुनाव के दौरान अविनाश पांडे यूपी में congress के प्रभारी होंगे। वहीं सचिन पायलट को भी congress पार्टी ने बड़ी जिम्मेदारी है दी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सचिन पायलट को पार्टी ने छत्तीसगढ़ का प्रभारी नियुक्त किया है। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले देश भर के विपक्षी दल इंडिया गठबंधन के बैनर तले एकजुट हुए हैं। इस गठबंधन की अब तक चार बैठकें हो चुकी हैं, लेकिन विपक्ष का पीएम कैंडिडेट तय नहीं हुआ है। इंडिया गठबंधन के चेहरे को लेकर congress नेता राहुल गांधी, बिहार के सीएम नीतीश कुमार, टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम की चर्चा है और इस मुद्दे पर कराए गए एक सर्वे में चौंकाने वाला खुलासा हुआ। ओपिनियन पोल में लोगों ने नीतीश कुमार से ज़्यादा राहुल गांधी को पसंद किया है। इंडिया गठबंधन का सबसे पसंदीदा चेहरा बताया गया है। राहुल गांधी की लोकप्रियता भारत जोड़ो यात्रा के बाद काफ़ी बढ़ी थी और अब उसी राह पे congress पार्टी आगे चल रही है, जिससे भारत जोड़ो यात्रा पार्ट दो भी की जाएगी। एबीपी सी वोटर द्वारा हाल ही में कराए गए ओपिनियन पोल में यह खुलासा हुआ है। सर्वे के मुताबिक करीब एक तिहाई यानी छत्तीस फ़ीसदी लोगों ने राहुल गांधी को इंडिया गठबंधन का चेहरा बताया है। वहीं तेरह फ़ीसदी लोगों ने अरविंद केजरीवाल को इस पद के लिए सटीक उम्मीदवार के तौर पर पसंद किया है। चौंकाने वाली बात तो दोस्तों यह है कि विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने वाले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नाम तीसरे नंबर पर है। महज दस फ़ीसदी लोगों ने ही नीतीश कुमार को विपक्ष का चेहरा पसंद किया है। वह मानते हैं कि नीतीश कुमार को पीएम पद का उम्मीदवार होना चाहिए, लेकिन दोस्तों छत्तीस फ़ीसदी यहाँ पे कम संख्या नहीं होती है और राहुल गांधी को यहाँ पे इतना भारी समर्थन मिल रहा है। इस ओपिनियन पोल के हिसाब से देखें तो आप लोगों के हिसाब से दोस्तों किसे होना चाहिए प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार विपक्षी गठबंधन इंडिया की ओर से, ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। इसी के साथ अगली खबर की तरफ़ चलते हैं। लोकसभा चुनाव के लिए बनाई गई congress की अलायंस कमेटी का यहाँ पे दोस्तों पहली बैठक संपन्न हुई है और इसमें अहम फैसले हुए कि पाँच सदस्यीय कमेटी दिसंबर के आखिरी हफ़्ते से पहले congress के प्रदेश के नेतृत्व से गठबंधन को लेकर चर्चा करेगी। उसके बाद इंडिया गठबंधन के पार्टियों से सीट शेयरिंग पर चर्चा होगी। वहीं दूसरी तरफ़ पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी की सलाह पर चंद्रबाबू नायडू ने प्रशांत किशोर को किया है हायर। जी हाँ दोस्तों, आंध्र प्रदेश में टीडीपी की नैया लगेगी क्या पार? प्रशांत किशोर पिछले विधानसभा चुनावों में तृणमूल congress के रणनीतिकार रहे थे। 2021 के विधानसभा चुनाव में उनकी आई पैक कंपनी के रणनीति से टीएमसी को काफ़ी फ़ायदा हुआ। सत्तारूढ़ दल जीत गया। अब ममता बनर्जी ने प्रशांत किशोर और चंद्रबाबू नायडू की मुलाकात करवाई है। गौरतलब है, प्रशांत किशोर का बयान पहले ही सामने निकल के आ चुका है, जिसमें उन्होंने स्पष्ट किया कि 2025 में बिहार का विधानसभा चुनाव बीजेपी नहीं जीत पाएगी। 24 के चुनाव को लेकर उन्होंने बड़ी भविष्यवाणी पहले ही कह दी कि 19 में बीजेपी ने 17 सीटें जीती थी, लेकिन इस बार वह 10 का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाएगी। बिहार में बीजेपी को इस बार कड़ी चुनौती देगा इंडिया गठबंधन। प्रशांत किशोर का यहाँ पे दोस्तों खिंचाव इंडिया गठबंधन की ओर देखा गया है। वहीं दोस्तों राजनीतिक रणनीतिकार सुनील कोनागुलू ने हरियाणा और महाराष्ट्र चुनाव 2024 के लिए congress के वॉर रूम की कमान संभाल ली है। उन्होंने कर्नाटक और तेलंगाना में congress की रणनीति को संभाला और पिछले एक साल में दोनों राज्यों में जबरदस्त जीत हासिल की congress पार्टी ने। congress पार्टी ने आखिरकार आगामी विधानसभा और लोकसभा चुनावों के लिए पेशेवरों को बुलाया है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं congress पार्टी पूरी तैयारी से लग गई है और यहाँ पे लगातार दोस्तों कमान बदली जा रही है। यूपी, छत्तीसगढ़ देख सकते हैं आप लोग जहां पे कमान बदल दी गई है। सचिन पायलट को मौका दिया गया है, छत्तीसगढ़ का प्रभारी बनाया गया है। प्रियंका को हटा के अवनीश पांडे को यूपी की कमान सौंपी गई है। 24 के आम चुनाव से पहले congress बड़ा फेरबदल कर रही है। वहीं दोस्तों बिग ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है। बीजेपी विधायक की यूपी में सदस्यता हुई है रद्द। कोर्ट से सजा मिलने के बाद विधानसभा अध्यक्ष ने उठाया बड़ा कदम। यूपी में खाली हुई अब यहां पे कुल दो विधानसभा सीटें, फिर होगी सियासी जंग। उत्तर प्रदेश में जल्द ही दो विधानसभा सीटों पर बीजेपी और इंडिया गठबंधन की सहयोगी पार्टी समाजवादी पार्टी के बीच मुकाबला देखने को मिल सकता है। गौरतलब है, सोनभद्र की विधानसभा सीट से बीजेपी के विधायक रहे राम दुलार गौड़ की विधानसभा सदस्यता रद्द कर दी गई जब इन्हें कोर्ट से सजा हुई दोस्तों, जिसके बाद अब ये सीट खाली हो गई है, जिस पर जल्द ही उपचुनाव की घोषणा होगी। वहीं दोस्तों एक बड़ी खबर और निकल के सामने आ रही है। दिल्ली की तीन और सिक्किम की एक राज्यसभा सीट के लिए चुनाव शेड्यूल जारी किया गया है। चुनाव के लिए नोटिफिकेशन 2 जनवरी को जारी किया जाएगा। उम्मीदवार 9 जनवरी तक अपना नॉमिनेशन यानी कि नामांकन दाखिल कर सकते हैं। यहाँ पे चार राज्यसभा सीटों के लिए देख सकते हैं दोस्तों, मुकाबला तगड़ा होगा यहाँ पे congress और बीजेपी के बीच में। congress के साथ यहाँ पे दोस्तों आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन के सहयोगी के रूप में मौजूद है, जिससे बीजेपी को कड़ी टक्कर मिलेगी। ये आज की बड़ी खबरें और सभी मुख्य समाचार थे दोस्तों जो इस वीडियो में आप तक पहुंचाए हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटे के आइकन को भी दबाइएगा। बड़ी खबरें आप तक पहले पहुंचती रहें। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।